नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में बताने वाले हैं कि जिनके छाले ठीक नहीं हो रहे हैं, बहुत सारे इलाज कराने के बाद भी ठीक नहीं हो रहे हैं, तो इस वीडियो को देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ छालों का पूरा इलाज। वीडियो को पूरा देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप नहीं कीजिएगा। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो पहले कर दीजिए सब्सक्राइब, साथ में जो घंटी वाला निशान हो उसे ऑल पे टच कर दीजिए ताकि आपको ऐसे ही वीडियोज़ के नोटिफिकेशन मिलते रहें। तो दोस्तों, जिन लोगों को छाले हैं, मुंह के छाले हैं, जीभ के छाले हैं, या फिर गालों में छाले हो चुके हैं, तालू में छाले हैं, मसूड़ों में छाले हैं, या दर्द है बहुत ज़्यादा, गले के अंदर तक छाले पहुंच चुके हैं, दांतों के कटने से कोई छाला हो गया है, या फिर ब्रश वगैरह करते समय लग गया है उससे छाला बन गया है, या फिर मसूड़ों से खून आ रहा है, या फिर मसूड़ों में दर्द हो रहा है, किसी की वजह से अगर छाले हो गए हों, किसी भी चीज़ की वजह से हो गए हों, चाहे वो बुखार की वजह से हो, या फिर कटने की वजह से हो, या फिर पेट में गर्मी की वजह से है, या फिर पेट में गैस की वजह से भी छाले बहुत ज़्यादा हो जाते हैं, पेट की खराबी की वजह से भी छाले हो जाते हैं, या फिर ज़्यादा दवाइयाँ खाने की वजह से भी हो जाते हैं, या फिर लीवर की लीवर पे ज़्यादा गर्मी होने की वजह से भी छाले हो जाते हैं। मतलब कि कैसे भी छाले हो, किसी भी प्रकार से हुए हों, इन दोनों दवाइयों से ठीक हो जाएंगे। ठीक है, तो सबसे पहले दिखा देता हूँ, oracool tablet है और ओरा लिप, ओरा जेल, ओरा जेल है लगाने वाली है, जो कि हमने लगानी होती है, और ये tablet है, इसको खाना है। ठीक है, तो जल्दी से जल्दी छाले जो है ठीक हो जाएंगे। tablet को खाना है सुबह शाम, सुबह शाम, और इसको लगाना है सुबह दोपहर शाम को लगातार। तीन दिन से लेकर सात दिन तक इसका कोर्स करना है। छाले बिल्कुल जड़ से ठीक हो जाएंगे, कुछ भी प्रॉब्लम नहीं रहेगी और दोबारा भी नहीं होंगे। ठीक है, हाँ, अगर पेट की गड़बड़ी रहती है, गैस वगैरह बनती है, तो गैस की tablet लेनी पड़ेगी, उससे भी कई बार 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 छाले हो जाते हैं, तो एसिलॉक tablet आती है, उसका इस्तेमाल कर सकते हैं, सेफ़ रहती है वो। तो इसमें जो है कोलिन सैलिसाइलेट होता है, लिग्नोकेन हाइड्रोक्लोराइड होता है, और इसमें जो है वो है फोलिक एसिड, रिबोफ्लाविन और nicotinamide and lactic acid bacillus का फॉर्मूला है इसके अंदर। ठीक है, पैंतालीस रुपये इसका एमआरपी है पंद्रह गोलियों का, और इसका है बयालीस रुपये इसका है। बिल्कुल सिंपल सा, ज़्यादा इसमें कोई खर्चा नहीं है और सिंपल सा तरीका है, दो ही दवाइयाँ हैं, ज़्यादा कुछ नहीं है। तो जिनको छाले हो रहे हैं वो इस दवाई का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के इस्तेमाल नहीं करना है। जब भी उपयोग करें डॉक्टर की सलाह के साथ ही उपयोग करें। तो इसकी जो साइड इफ़ेक्ट है, वैसे तो कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं है ज़्यादातर, अगर फिर भी आपको इसको लेने से उल्टी, घबराहट, मतली, चक्कर, दाने निकलते हैं, खुजली होती है, या फिर मुंह में जलन हो जाती है, रेडनेस हो जाती है, तो आप इन दोनों दवाइयों को बंद करके अपने डॉक्टर को ज़रूर दिखाइएगा, लेकिन बिना डॉक्टर की सलाह के इन दोनों दवाइयों का उपयोग नहीं करना है। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलेगा। धन्यवाद।